Kanpur में उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख दंगों के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक नई एसआईटी का गठन किया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक सौ छियासी बंद मामलों की जांच के लिए नई एसआईटी का गठन किया है। सुपरवाइजरी पैनल की रिपोर्ट में कहा गया है कि दो सौ उनतालीस मामलों में से एक सौ छियासी को बिना जांच बंद किया गया है। नई एसआईटी में हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज, वर्तमान आईपीएस और रिटायर्ड आईपीएस शामिल होंगे। 6 दिसंबर 2017 को सुप्रीम कोर्ट की ओर से गठित सुपरवाइजरी की पैनल ने एसआईटी की ओर से बंद किए गए 241 केसों की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सौंपी थी। कोर्ट अब इस रिपोर्ट पर तय करेगा कि ये मामले फिर से खोले जाएं या नहीं। कोर्ट ने कहा है कि अगर रिपोर्ट में कुछ होगा तो कार्रवाई के आदेश देंगे।